नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और Modern Indian History के लेक्चर नंबर 17 में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Land Reforms के बारे में। टू बी स्पेसिफिक, British काल में जो भी Land Reforms हुए हम उनकी बात करेंगे। आज़ाद भारत में भी कुछ Land Reforms हुए हैं जिनको हम पोस्ट इंडिपेंडेंस में, अ, जो लेक्चर सीरीज होगी उसमें पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए हम अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करेंगे British काल में जो Land Reforms थे एंड उनमें भी तीन मेजर रिफॉर्म्स हैं, permanent settlement, ryotwari और Mahalwari systems. इनके बारे में मैंने आपको जिक्र किया था पिछले कुछ लेक्चर्स में और मैंने आपको कहा था कि हम इनको एक साथ पढ़ेंगे, तो आज हम इनको एक साथ पढ़ेंगे ताकि इनका कंपैरेटिव एनालिसिस आप कर सकें और इन पर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उसको आंसर करने में आपको थोड़ी सहूलियत रहे, क्योंकि साथ में पढ़ने से आप इनको थोड़ा याद आसानी से रख पाओगे। अब ये जो, अ, तीनों Land Reforms हैं ये ना केवल history के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है बल्कि पॉलिटी गवर्नेंस में भी इनका लिंक है, क्योंकि आगे चलकर आज़ाद भारत में जो Land Reforms होते हैं उनके अंदर हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट इन्हीं का रहेगा। तो इसीलिए इस चैप्टर को थोड़ा ध्यान से पढ़िए, केवल history नहीं बल्कि पॉलिटी गवर्नेंस और भी इनफैक्ट अभी जो लेटेस्ट Land Reforms सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं उनसे भी कहीं ना कहीं इनका लिंक बन जाता है। आप लोगों के लिए Pathfinder एक फ्री टेस्ट सीरीज का आयोजन कर रहा है। हफ्ते में 6 दिन मंडे टू सैटरडे ये टेस्ट सीरीज होती है। डेली 12:30 बजे टेस्ट लाइव हो जाता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर। और इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने के लिए आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करना होगा। एक कोड आपसे वहां मांगा जाएगा, यूज कीजिए MAHIPAL कोड को और ये टेस्ट सीरीज आपके लिए अनलॉक हो जाएगी। इसका शेड्यूल क्या रहेगा मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। History art and culture Monday, science and technology और I R Tuesday, geography environment ecology Wednesday, polity governance Thursday, economy Friday, current affairs Saturday. इस क्रम में सिलेबस यहाँ पर पूछा जाएगा आपसे। इस टेस्ट सीरीज में जो टॉप रैंक्स लेकर आते हैं उनके पास एक्साइटिंग प्राइजेस जीतने का भी मौका है और जो विनर्स हैं वो डेली सिलेक्ट किए जाएंगे, लेकिन अनाउंस हम करेंगे 3 दिन के एक साथ। तो मंडे टू वेंसडे के एक साथ किए जाएंगे, थर्सडे टू सैटरडे के एक साथ विनर्स अनाउंस करेंगे हम। कम्युनिटी पोस्ट में आपको विनर्स का नाम दिख जाएगा और हमारे टीम मेंबर्स आपको संपर्क करेंगे। 28 मार्च को Unacademy Combat आ रहा है। ये भारत का सबसे बड़ा फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है। यहाँ पर आपको भारत के बेस्ट और सीरियस एस्पिरेंट्स के साथ कंपीट करना है और अपने तैयारी का स्तर जांचना है। तो एवरी संडे कॉम्बैट आयोजित होता है और इसमें स्कॉलरशिप पूल भी काफ़ी बड़ा है। तो इसमें हिस्सा लेने के लिए आप कोड यूज़ कीजिए MAHIPAL। Again it's a free initiative. Sunday को 11 बजे कॉम्बैट लाइव होगा और इसमें जो भी सवाल पूछे जाएंगे उनका एनालिसिस भी आपको मिलेगा, अ, इन वीडियो फॉर्मेट। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के best educators daily live classes लेते हैं। यहाँ पर कई सारी फ्री क्लासेस भी होती हैं और कई सारी पेड क्लासेस भी हैं। फ्री क्लासेस को देखने के लिए आपको एक अनलॉक कोड चाहिएगा तो आप MAHIPAL कोड यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक सिस्टमैटिक मैनर में अपना कोर्स प्रिपेयर करना चाहते हैं तो it's better you buy a Subscription plan plus या आइकॉनिक, दो तरह के सब्सक्रिप्शन हैं। प्लस में आपको मिलेंगी क्लासेस, आइकॉनिक में मिलेंगे आपको एक पर्सनलाइज्ड मेंटोर जो आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करवाएंगे या फिर आपके डे टू डे जो प्रॉब्लम्स हैं तैयारी से संबंधित उनको सॉल्व करेंगे। इन सभी कोर्सेज में आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप कोड यूज़ करते हैं MAHIPAL, तो आपको ये वाले प्राइसेस नहीं पे करने हैं। Pay this price if you use the code MAHIPAL. Optional के लिए भी आप प्लेटफॉर्म की मदद से तैयारी कर सकते हैं, आपको कहीं सिटी में मूव करने की ज़रूरत नहीं है, किसी मेट्रो शहर जाने की आवश्यकता नहीं है। 10% डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा अगर आप ये कोड इस्तेमाल करते हैं। और अगर ऑप्शनल और जीएस इन दोनों के कॉम्बिनेशन को आप परचेस करेंगे तो आपको प्राइस में काफ़ी वेरिएशन मिलेगा, कम प्राइस पे मिलेगा और नो कॉस्ट ईएमआई ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। Pathfinder की टेस्ट सीरीज के अलावा impulse test series current affairs के लिए चलती है और राइज जो जीएस की टेस्ट सीरीज है वो भी अवेलेबल है Unacademy प्लेटफॉर्म पर। इनमें भी आप एनरोल कर सकते हैं आपकी तैयारी के स्तर के अनुसार। अगर आप SSC, bank, railway, state, PCS जैसे एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए भी प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज उपलब्ध हैं और इन कोर्सेज में भी आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप MAHIPAL कोड यूज़ करते हैं। काल के Land Reforms के बारे में बात करने से पहले आपको मुगल काल के लैंड रेवेन्यू सिस्टम के बारे में ब्रीफली आइडिया होना चाहिए। उसके पहले हम, हम अभी नहीं पढ़ेंगे, एंशिएंट मिडिवल के पढ़ाई के समय हम उसको भी कवर कर लेंगे। तो अकबर ने मुगल लैंड रेवेन्यू सिस्टम को थोड़ा सा रेगुलराइज किया था। अकबर के समय में एक उनका मंत्री था राजा टोडरमल। राजा टोडरमल ने एक स्कीम प्लान करी थी जिसके तहत लैंड रेवेन्यू फिक्स किया गया, लैंड का सर्वे कराया गया और 1/3 उस लगभग टैक्स रेट रहता था। कभी-कभी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता था। अमूमन मिडीवल इंडिया में मुगल टाइम में आप देखेंगे कि 1/3 वाज द टैक्स रेट। मतलब मान लो कि किसी के खेत में 100 किलो अनाज होता है तो उसमें से उसको 33 केजीज किसको देना पड़ेगा? सरकार को। सरकार मतलब जो भी बादशाह के अधिकारी हैं वो आएंगे, कलेक्ट करेंगे। अब वो अलग-अलग समय में डिफर करता था, कभी कोई 33 किलो अनाज ले गया, कभी कोई 33 किलो अनाज के पैसे ले गया। तो कैश और काइंड दोनों में से किसी में भी पे करने की सुविधा उपलब्ध थी। तो ये टैक्स रेट ज़्यादा हैवी नहीं है। आज भी अगर आप भारत में देखोगे तो लगभग 30% के आसपास इनकम टैक्स रेट है, तो काइंड ऑफ वैसी ही टैक्स रेट थी और इसको धीरे-धीरे बढ़ाया जाता था। कभी भी इसमें सडन इंक्रीज नहीं होता था कि एक साल 30 से सीधा इसको 60% कर दिया, ऐसा कभी नहीं होता था। अगर कभी सरकार को ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती भी थी तो फिर 30 से 35 कर दिया, लेकिन फिर वापस अगले साल के लिए 25 कर दिया। तो इस तरह से वेरिएशन आते रहते थे। लेकिन जब एटीन्थ सेंचुरी में मुगल एम्पायर कमज़ोर हुआ और चरमरा गया, सेंट्रल अथॉरिटी पूरी तरह से खत्म हो गई, तो ये टैक्स कलेक्शन की जो इनकी व्यवस्था थी, जो काफ़ी अच्छी व्यवस्था डेवलप करी थी इन्होंने 150 सालों में, ये पूरी तरह से कमज़ोर पड़ गई। तो अब इस कमज़ोर शासन व्यवस्था में दूर दराज के एरियाज में टैक्स कैसे कलेक्ट किया जाए, तो इसके लिए जो मिड लेवल एडमिनिस्ट्रेशन एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने एक स्कीम ईजाद करी मुगल एम्पायर की। तो इस कमज़ोर मुगल एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स ने यह तय किया कि हम है ना खुद टैक्स कलेक्ट नहीं करेंगे, एजेंट तैनात कर देंगे और इन एजेंट को कहेंगे कि आप जाकर वो 30% टैक्स कलेक्ट करके ले आओ, 1/3 टैक्स लेकर आ जाओ और इसका 10% आप रख लेना। मतलब मान लो यही वाला केस है, अगर 100 केजीज की उपज है किसी खेत में, वहां से 33 किलो लेकर आना है और इसमें से वन टेंथ यानी कि 3.3 किलोग्राम उस एजेंट का हो गया जो जाकर लेकर आ रहा है। धीरे धीरे इस व्यवस्था में जो ये एजेंट थे टैक्स कलेक्ट करने का काम करते थे, ये जमींदार कहलाने लगे या फिर तालुकदार कहलाने लगे डिपेंडिंग ऑन द एरिया. और जैसे जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट और कमजोर होती गई तो इस सिस्टम में और खराबियां आती गई। जैसे कि मान लो कि बंगाल का एक प्रोविंस है, फॉर एग्जाम्पल चलो 24 परगना कोई ले लो आप। अगर 24 परगना में किसी जमींदार को दिया गया है कि आपको टैक्स कलेक्ट करना है, अब वो नहीं कर पाया तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स क्या करते थे कि एक बोली लगाते थे कि अच्छा इस एरिया में हाईएस्ट टैक्स कौन कलेक्ट करके हमारे लिए लाएगा। तो अब कोई व्यक्ति मान लो वहां पर उसने बोली लगा दी कि मैं ले आऊंगा 2 टन अनाज आपके लिए, 2000 किलो अनाज ले आऊंगा। अब चाहे वहां से 30% के अनुसार आप कैलकुलेशन कर लो, फॉर एग्जाम्पल सारे खेतों से 30% भी अगर आप ले लेते हो तो आपके पास अगर 500 किलोग्राम अनाज आना चाहिए या उसके पैसे आने चाहिए, लेकिन इसने तो बोली लगा दी है 2000 की, अब इसको 2000 लाना पड़ेगा। तो अब ये 2000 कहाँ से लाएगा? किसानों से ही तो वसूलेगा। तो अब टैक्स रेट 30% नहीं रहेगा। अब मुगल एडमिनिस्ट्रेशन को इससे मतलब नहीं रहा कि किसानों से कितना वसूला जा रहा है, उनको बस अपना 30% चाहिए था कि हमें तो भाई साहब इस पूरे 24 परगना से 500 किलोग्राम आता था पहले और इतना का उतना आप लाके दे दो। इससे क्या हुआ कि ये जो जमींदार या तालुकदार हैं इनके हाथ में काफ़ी पावर आ गई और ये पावर का गलत इस्तेमाल होने लगा, क्योंकि एक तरह से ये एक्सटॉर्शन होने लग गया कि किसानों से मन मर्जी टैक्स वसूला जा रहा है और ऊपर आगे जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरी करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए ऊपर ये डिमांड भेजी जा रही है। कुछ दशकों में ये सिस्टम ऐसा हो गया कि जमींदार का बेटा ही जमींदार बनेगा, ये सिस्टम हेरिडिटरी बन गया। वो जमींदार जो हैं वो पूरी तरह से उस एरिया में एंट्रेंच हो गए, उन्होंने अपनी हर एरिया में पकड़ बना ली जहां पर वो लोकली टैक्स कलेक्ट करा करते थे। और मुगल एडमिनिस्ट्रेशन या इवन जो बंगाल के नवाब थे उनके लिए इनको हटाना काफ़ी मुश्किल हो गया। और ये जो व्यवस्था थी इसको दीवानी राइट्स भी कहा जाता था, यानी कि टैक्स कलेक्ट करने का अधिकार। तो अगर आपको याद हो 1765 में ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या मिला था? बंगाल की दीवानी राइट्स मिली थी। तो वो क्या थे? वो बेसिकली ये वाला जो ऑफिस था जमींदार का, ये इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया था। Diwani rights of Bengal were given to East India Company. तो ये जो दीवानी राइट्स वाला मामला है, आई होप आपको अच्छे से याद हो, मैं इसको रिपीट नहीं करूंगा। इसके कारण ड्यूअल सिस्टम स्टार्ट हुआ था कि दीवानी राइट्स किसके पास रहेंगी, ईस्ट इंडिया कंपनी, और निजामत राइट्स नवाब के अंडर में। प्रशासनिक व्यवस्था संभालने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी इनको महीने के फिक्स पैसे दिया करती थी, साल के फिक्स पैसे दिया करती थी 56 लाख रुपए, जो बाद में और कम करके 33 लाख रुपए कर दिए गए। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी के बस की बात नहीं थी कि एक रेवेन्यू वो खुद कलेक्ट करे, क्योंकि उनके पास इतना मैन पावर नहीं था, एक्सपर्टीज नहीं थी। तो उन्होंने क्या करा, दो डेप्यूटी नवाब को अपॉइंट कर दिया कि ये डेप्यूटी नवाब हमारी जगह टैक्स कलेक्ट करेंगे। और बंगाल बहुत बड़ा प्रोविंस था। आप देखिए आज का Bihar, Jharkhand, parts of Odisha, West Bengal, पूरा बांग्लादेश और आसाम तक के कुछ हिस्से इस बंगाल प्रोविंस में आया करते थे। तो बंगाल प्रोविंस का रेवेन्यू काफ़ी बड़ा था और इन 7 सालों में ईस्ट इंडिया कंपनी काफ़ी करप्ट भी हो गई, क्योंकि ऑफिसर्स ज़्यादातर रेवेन्यू अपनी जेब में डालने लगे। अब 1765 में ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद में एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया था कंपनी पॉलिसी में। बक्सर की लड़ाई के पहले या ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद के पहले ईस्ट इंडिया कंपनी केवल ट्रेडर्स के रूप में काम करना चाहती थी। लेकिन 1765 में इन्होंने मुगल एडमिनिस्ट्रेशन से दीवानी राइट्स को अपने हाथ में लेकर यह दर्शाया कि अब हम यहाँ पर रेवेन्यू भी चाहते हैं। रेवेन्यू क्यों चाहने लगे ये? क्योंकि यहाँ पर जो रॉ मटेरियल्स खरीदे जाते थे उसका खर्चा ये भारत से ही निकालना चाहते थे, इनको पैसा लंदन से नहीं चाहिए था। तो यहाँ के रॉ मटेरियल परचेज के लिए यहीं से पैसा लो और फिर वो रॉ मटेरियल भेजो ब्रिटेन में जो इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, और वहाँ से वो माल बनकर फिर से भारत आएगा, यहाँ पर मार्केट भी उसके लिए अवेलेबल है। दूसरा, इनके लड़ाई के खर्चे बढ़ गए थे तो आर्मी मेंटेन करने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए इन्हें पैसा चाहिए था। फिर कई लोग ईस्ट इंडिया कंपनी में एम्प्लॉयड थे, उनकी सैलरी देनी पड़ती थी, और जैसे जैसे ये नई टेरिटरी एक्वायर कर रहे थे तो ईस्ट इंडिया कंपनी का मैन पावर भी बढ़ता जा रहा था और प्रशासनिक खर्चे जो हैं वो भी बढ़ते जा रहे थे। जैसे ही आपका एरिया बढ़ता है तो आपके आर्मी एडमिनिस्ट्रेशन सबके खर्चे बढ़ जाते हैं। तो इन फैक्टर्स के कारण ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के किसानों से ज़्यादा टैक्स वसूलना शुरू किया। उनको लगा कि ये तो एक ऐसा बहती गंगा का सोर्स है जिसमें जितना चाहे पानी आप भर लो। उनको ये लगता था उस समय कि ये इतना फर्टाइल प्रोविंस है कि यहाँ पर हम जितना भी टैक्स वसूल लेंगे यहाँ पर लोगों पर कोई असर नहीं आएगा, जो किसानी का सिस्टम है, फार्मर्स का जो सिस्टम है वो अनावरत चलता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि भारत में ना केवल बंगाल में बल्कि पूरे भारत में समय समय पर अकाल भी पड़ते हैं और इसकी समझ ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं थी, क्योंकि वो मानसून को अच्छे से एनालाइज नहीं करते थे। मतलब अभी जैसे देखो प्रॉपर वेदर पैटर्न्स को एनालाइज किया जाता है तो उनको एक ब्रीफ आइडिया था, लेकिन इतना डिटेल्ड आइडिया नहीं था कि कितने कितने सालों में एल नीनो ऑसिलेशन होगा, कब फेमाइन के चांसेस हैं। तो 1768 में बारिश काफ़ी कम हुई थी, फिर 69 में बिल्कुल नहीं हुई। 1770 आते आते बंगाल पूरी तरह से अकाल की चपेट में था, फेमाइन थी, लोगों के पास खाने को कुछ नहीं बचा और इतना ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्शन था कि इस रेवेन्यू कलेक्शन के कारण किसानों के खुद के पास खाने के लिए कुछ नहीं बचता था। तो इतनी मौतें बंगाल की वन थर्ड पॉपुलेशन इस अकाल में खत्म हो गई थी, ग्रेट फेमाइन ऑफ 1770 में, क्योंकि उनका जो टैक्सेशन सिस्टम था ईस्ट इंडिया कंपनी का वो बहुत ही ज़्यादा निर्दयी था। विलियम डार्लिम, डालरिम्पल की जो किताब है दी एनार्की, उसमें इन्होंने ये कोट लिखा हुआ है कि, अ, 68 में बारिश नहीं हुई, उसके बाद 69 में बिल्कुल नहीं हुई, तो धीरे धीरे गाँव में पानी सूख गया और कंपनी ऑफिशियल्स देख रहे थे कि ये जो अकाल है इसके कारण हमारा रेवेन्यू भी धीरे धीरे कम हो सकता है। लेकिन उनको ऐसा लगता था कि ये स्थिति कभी आएगी नहीं, लेकिन जब ये आने लगी तो इनके लिए काफ़ी सरप्राइजिंग था। तो 71 तक कंपनी के मिसमैनेजमेंट की खबरें लंदन तक पहुंचने लगी थी और इस तरह की बातें ब्रिटिश अखबारों में छपती थी कि हमने स्पेन से भी बदतर बर्ताव किया है। स्पेन ने पेरू में काफ़ी लोकल लोगों को मार दिया था और उनसे भी गंदा व्यवहार ब्रिटिश का था और इसके लिए कई लोग खुश नहीं थे ब्रिटेन में। और इसीलिए आपको पता होगा 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आता है, वॉरेन हेस्टिंग्स को भेजा जाता है 72 में, और प्रशासन में काफ़ी बदलाव किए गए। तो यही वो समझ था जब कंपनी ने डिसाइड किया कि अब ये लैंड रेवेन्यू का जो काम है ये हम अपने हाथ में लेंगे, डेप्यूटी नवाब्स को नहीं देंगे या फिर कंपनी के जो भ्रष्ट ऑफिसर हैं उनके हाथों से छीनकर थोड़ा इसको रेगुलराइज करना जरूरी है। तो एक नया आइडिया उस समय इमर्ज होता है वॉरेन हेस्टिंग्स के समय कि क्यों ना लैंड रेवेन्यू को हम एक परमानेंट रेट पर फिक्स कर दें कि उसको अलग अलग वेरी नहीं करना है। मान लो आने वाले तीन चार साल हैं, उसमें आप पहले ही किसान को बता दो कि इतना परसेंट आपको टैक्स देना है। इस सिस्टम को कहा जाने लगा जागीरदारी, बिस्वेदारी या मालगुजारी, क्योंकि बिस्वा जो है वो भी एक ज़मीन का मेजरमेंट का तरीका होता है, है ना, एक बिस्वा ज़मीन इस तरह से, और मालगुजारी या जागीरदारी एक सारे नाम एक ही हैं। तो इसमें क्या होता था कि ये जो ज़मींदार फैमिलीज थी, हेरिडिटरी फैमिलीज जिनके पास बड़े बड़े ज़मीन के टुकड़े थे, इनको ये कहा गया कि आप किसानों से टैक्स लो, अनाज लो और हमें एक पर्टिकुलर अमाउंट दे दो, और पाँच साल का इतना अमाउंट बनेगा वो आपको हर साल देना है एवरेज। और इसमें जो ज़मींदार या जागीरदार है वो टैक्स किससे कलेक्ट करेगा? रैयत से। रैयत एक फारसी शब्द है, पर्शियन वर्ड है, कल्टीवेटर यानी किसान का। तो रैयत कहा जाता था बंगाल में या उत्तर भारत में भी रैयत शब्द इस्तेमाल होता था। तो ये आइडिया वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में थोड़ा प्रगाढ़ हुआ। वॉरेन हेस्टिंग्स ने इस सिस्टम को नाम दिया इतारतदारी, यानी वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में इसको इतारतदारी कहते थे कि ज़मीन की एनुअल लीज दी जाने लगी। एनुअल लीज का मतलब है कि पूरे साल के लिए ज़मीन एक तरह से किराए पर दे दी है, और किसको किराए पर दी है? कोई पर्टिकुलर फैमिली है, ज़मींदार या जागीरदार फैमिली, उनको किराए पर दे दी और उनको कहा कि आपको एक साल का इतना किराया हमें देना है या इतना टैक्स हमें देना है, बाकी आप जानो किसान से या रैयत से कितने पैसे लेने हैं, वो आपका काम है, वो हमारा मैटर नहीं है। 1786 में cornwallis ने इस सिस्टम को permanent settlement के रूप में थोड़ा सा और फॉर्मलाइज कर दिया और इसको पूरे बंगाल और बिहार में रोल आउट कर दिया। तो 86 से 90 के बीच में ये permanent settlement कहलाया था। आइडिया एक्चुअली john shore का था। John Shore was a senior company official जो आगे जाकर cornwallis के बाद गवर्नर जनरल भी बना 1793 से 98, याद करो वेलेस्ली से पहले यही था। तो john shore जो है ये पुराना कंपनी का कर्मचारी था, तो इसने इसने जेन्युइनली देखा था कि बंगाल में क्या क्या प्रॉब्लम हुई थी। तो इसने कहा कि ये सिस्टम थोड़ा सा अच्छा है, इसमें हमको क्या रहेगा कि हम पाँच साल या छः साल के लिए ज़मीन दे देते हैं। तो इनिशियली जब स्टार्ट किया था इन्होंने 86 में तो पाँच साल के लिए ज़मीन दी जाती थी, फाइव ईयर का ये प्लान था। लेकिन 1793 में जाते जाते cornwallis इसको 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट कर गया था। तो 1793 में इसको 10 ईयर्स की एनुअल लीज के रूप में दे दिया गया। ये सिस्टम एक्चुअली काम कैसे करता था? तो इन लोगों ने क्या किया कि 10 साल का एवरेज कैलकुलेट कर लिया। मान लो कोई ज़मीन है, ठीक है, मान लो मैं एक किसान हूँ, रैयत हूँ, मेरे पास 10 बीघा ज़मीन है, तो 1770 से 1780 तक मेरे ज़मीन पर कितनी उपज हुई वो लैंड रिकॉर्ड तो रहते ही थे, उसमें चेक किया गया और इस 10 साल के बेसिस पर एक एवरेज निकाल लिया। क्योंकि देखो हर साल तो अच्छी फसल होगी नहीं, कभी अकाल होगा, कभी एक्स्ट्रा बारिश होगी, कभी फसल बहुत अच्छी होगी, कभी कम होगी। तो 10 ईयर्स को cornwallis ने माना कि चलो 10 साल का एक एवरेज मान लो, इतने सालों का एवरेज लेकर हम उसके अनुसार रेट फिक्स कर देते हैं। तो मान लो इन 10 सालों का एवरेज था कि मेरे खेत में 100 किलो अनाज पैदा हुआ और इस 100 किलो में से इन्होंने रेट फिक्स कर दी कि भाई आपको 30 किलो देना है हमें, यानी कि अंग्रेज हुकूमत को। आइए अब इस permanent settlement के फीचर्स को देख लेते हैं। तो इसका नाम permanent settlement क्यों है? क्योंकि अंग्रेजों की नज़र में इन्होंने 10 साल के लिए जब ये रेवेन्यू फिक्स कर दिया है तो ये परमानेंट हो गया है और ये सेटल हो चुका है। अब इसके बाद इसमें कोई बदलाव होने की गुंजाइश नहीं है। इस सेटलमेंट के तहत जमींदार को लैंडलॉर्ड बनाया गया और ये भारत में एक बहुत बड़ा बदलाव है, क्योंकि अभी तक चाहे कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन रहा हो, मुगल हो या उसके पहले जो भी मिडीवल किंगडम्स थे, सब में ज़मीन की ओनरशिप का कोई रोल नहीं था। या तो ज़मीन गांव की कॉमन है या फिर सारी ज़मीन मान ली जाती थी राज्य की, तो जिसको चाहे ट्रांसफ़र करी जा सकती थी, वो उसका कोई भी मालिकाना हक नहीं रखता था। लेकिन यहाँ पर जो टैक्स कलेक्ट कर रहा है, बेसिकली जो ज़मींदार है, उसको लैंडलॉर्ड बना दिया गया है, उसको ज़मीन का मालिक बना दिया गया है। और ये जो ज़मीन का मालिकाना हक है ये हेरिडिटरी है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होगा। ज़मींदार के बेटे को भी ज़मींदारी मिल जाएगी, बशर्ते उसके परिवार वाले आगे भी रेवेन्यू देते रहें। लेकिन ये मालिकाना हक पुश्तैनी होने के साथ साथ ट्रांसफरेबल भी है। मान लो अगर ज़मींदार का परिवार या उसके बच्चे ये रेवेन्यू कलेक्शन नहीं कर पाते हैं तो फिर उस ज़मींदार, उस गांव की ज़मींदारी का जो अधिकार है वो किसी और को दे दिया जाएगा और उसके लिए बोली भी लग सकती थी, बिडिंग भी करी जा सकती थी और जो भी सबसे ऊंची बोली लगाएगा उसको वो दे दिया जाता था। लेकिन ज़मींदार जो है ना, उनके पास यहाँ बहुत सारे पावर थे। तो ज़मींदार के पास ये अधिकार था कि वो उस ज़मीन को, जो किसानों की ज़मीन है, उसको गिरवी रख सकता था, मॉर्गेज कर सकता था या बेच सकता था। तो जो छोटे किसान हैं उनके पास अधिकार नहीं थे, लेकिन ज़मींदार के पास काफ़ी सारे अधिकार थे। और ये बात याद रखना कि permanent settlement रेवेन्यू फिक्स कर रखा है और कंपनी उसे इंक्रीज नहीं करेगी एटलीस्ट 10 साल के लिए। तो अब यहाँ पर क्या होता था, तीन लेयर है, इनको आप ध्यान से समझो। एक है छोटा किसान रैयत, दूसरा है ज़मींदार। तो ज़मींदार जो है उसके अंडर में कुछ गांव होते थे। फॉर एग्जाम्पल मान लो उसके पास चार गांव हैं, तो चार गांव के अंदर जितने भी ज़मीन है, किसान है, किसान है, वो अपना रेवेन्यू किसको देंगे? ज़मींदार को। ज़मींदार का काम है कि वो जाकर कलेक्ट करे उन्हें, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी के पास इतने अधिकारी नहीं थे या इतना टाइम नहीं था कि वो जाकर लाखों किसानों से डील करे। तो लाखों किसानों की बजाय वो कुछ हज़ार ज़मींदार से डील कर सकते थे और उन्होंने इस प्रकार का सिस्टम ईजाद किया। तो कंपनी ने क्या कहा कि देखो आप जो भी करो जैसे भी करो, हमें तो मान लो 100 किलोग्राम वाला खेत है तो उसमें से हमें चाहिए 30 किलोग्राम। इस प्रकार से उन्होंने उस पूरे गांव का एक टारगेट दे दिया और बोले ज़मींदार को कि आप ये लाकर हमें दे दिया करो। अब ज़मींदार को टारगेट मिला है मान लो 30 केजी का, पूरे गांव का टारगेट इसको इमेजिन कर लो। लेकिन अब ज़मींदार किसान से कितना लेगा ये इन्होंने फिक्स नहीं किया था कंपनी ने। तो अगर उस खेत की उपज 100 किलोग्राम होती है तो ज़मींदार 60 किलोग्राम तक ले लिया करते थे, कई बार 70% भी ले लेते थे और इसमें से 30 दे देते थे कंपनी को, बाकी रखते थे अपनी जेब में। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने तो ये कहा था कि आप टोटल में से 11% अपने पास रखना, बाकी 89% हमें दे दो। यानी कि वो मुगल वाला ही हिसाब था कि एजेंट को 1/10 दिया जाता था ना, तो उसी प्रकार का हिसाब इन्होंने भी रखा था कि 89% तो आप हमको दे देना और बाकी का 11% आप रख लेना। लेकिन जमींदार इस 11% से ज़्यादा रखना चाहते थे और वो रखते भी थे। तो ये जो कल्टीवेटर्स थे, यानी कि जो किसान है, वो अब केवल एक टेनेंट बन चुका है, वो उस ज़मीन पर किराएदार है एक तरह से। टेनेंट का मतलब ही सिंपली ये होता है कि आप उस ज़मीन के ऊपर एक पर्टिकुलर टेन्योर के लिए हो। टेन्योर होता है एक फिक्स टाइम, तो एक साल का आपका टेन्योर है, उस एक साल में अगर आपने इतना टैक्स दे दिया, रेवेन्यू दे दिया, अनाज दे दिया, तो आप आगे भी रहोगे, वरना आपको हटाया जा सकता है। तो किसानों के पास यहाँ पर कोई भी अधिकार नहीं थे। तो इस zamindari system को इंट्रोड्यूस किया गया था सबसे पहले बंगाल में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी तरह के सवाल डायरेक्टली पूछे जाते हैं कि कहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया। तो याद रखना, permanent settlement बंगाल में इंट्रोड्यूस किया गया था। ryotwari सबसे पहले मद्रास में इंट्रोड्यूस किया गया था, बाद में वो बॉम्बे प्रोविंस में भी लाया गया, उसके बाद असम में भी गया। और Mahawari जो है वो उत्तर भारत में, जो खास करके जो पंजाब वाला एरिया है वहाँ पर, पंजाब, हरियाणा, अवध, उस एरिया में उस एरिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। Permanent settlement की शुरुआत बंगाल, बिहार और उड़ीसा से हुई थी, लेकिन बाद में इसको मद्रास प्रेसिडेंसी के भी कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में लागू किया गया, डिस्ट्रिक्ट ऑफ वाराणसी में भी लागू किया गया, और लगभग 19% ब्रिटिश टेरिटरीज में ये कानून लागू था। इसको कई बार सनसेट लॉ भी कहते थे, क्योंकि इसमें क्या होता था कि एक फिक्स लिमिट होती थी कि आज का दिन उस दिन के सूर्यास्त तक आपका रेवेन्यू जमा हो जाना चाहिए। तो जमींदार क्या कहते थे किसानों को कि इस दिन तक लाकर आपको रेवेन्यू जमा कराना है हमारे पास, और इसी प्रकार की डेडलाइन ईस्ट इंडिया कंपनी भी जमींदारों को दिया करती थी। तो अगर आप सूर्यास्त तक ये पैसा लेकर या फिर अनाज लेकर नहीं आते हो तो फिर आपके हाथ से उस ज़मीन पर हल जोतने का अधिकार हटा दिया जाएगा, आप वहां पर अब खेती नहीं कर सकते। तो ब्रिटिशर्स ये आइडिया क्यों लेकर आए थे? उनको लगा था कि permanent settlement जो है इससे एक रेगुलर फ्लो ऑफ टैक्स बन जाएगा हमारा, कि 10 साल के लिए हमने रेगुलर कर दिया, बिल्कुल टैक्स इतना बढ़िया टैक्स आता रहेगा 10 साल के लिए, कोई झंझट नहीं है, आउटसोर्स कर दिया सारा काम, जमींदार टैक्स लाएंगे और हमारी झोली में लाकर डाल देंगे। और इनको ये लगता था कि ये जो जमींदार है ना, ये क्या करेंगे, बाकी बचे हुए पैसे का इन्वेस्टमेंट करेंगे अपनी ज़मीन में, अच्छी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे, इरीगेशन के साधन डेवलप कराएंगे, तालाब खुदवाएंगे, पानी को बचाने के कुएं तरीके लगाएंगे, कुएं खुदवाएंगे। तो ये उनका इमेजिनेशन था कि ज़मींदार ये सारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करेगा क्योंकि ज़मीन पर उसका अधिकार है, लेकिन ऐसा कुछ भी हुआ नहीं। तो ब्रिटिश सोच ये थी कि जब ये पैसा फिर से खेती में लगेगा, कैपिटल इन्वेस्टमेंट होगा, तो इसके कारण खेती में उपज और ज़्यादा होगी, फर्दर सरप्लस जनरेट होगा, जिससे हम आगे और इनको टैक्स करके और पैसा वसूल सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट इसका लक्ष्य था कि जो ज़मींदार क्लास है वो हमेशा ब्रिटिश को लॉयल रहेगी, क्योंकि उनके सारे अधिकार ब्रिटिश रूल पे डिपेंडेंट हैं। और जब भी किसान आंदोलन करेंगे, क्योंकि कुछ छोटे मोटे किसान आंदोलन हो चुके थे उस समय तक, तो ब्रिटिशर्स को ये रियलाइज़ हुआ कि इन किसान आंदोलनों में हमें ज़मींदार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ज़मींदार के पास ना केवल रेवेन्यू कलेक्शन था बल्कि ये लठैत भी रखते थे। लठैत मतलब वो लोग जो लठ लेकर घूमते हैं, और ये एनफोर्समेंट का काम करते थे। बेसिकली इनका अपना एनफोर्समेंट स्ट्रक्चर था, क्योंकि इतनी आसानी से कोई टैक्स देता नहीं है, तो ये प्रॉपर लठैत रखते थे जो एक तरह की लोकल पुलिस का भी काम करते थे, और ये अपने सिविलियन मैटर्स को निपटाने के लिए लोकल दरबार भी लगाया करते थे। हालांकि cornwallis ने ये सब व्यवस्था बाद में बंद करवा दी थी, लेकिन फिर भी काफ़ी समय तक कुछ एरियाज में चलती रही थी।
तो 1793 में permanent settlement एक्ट रेगुलराइज किया गया, फॉर्मलाइज किया गया, प्रॉपर एक कानून लाकर इसको इन्होंने लीगल बना दिया। और 1793 में cornwallis ने जमींदार के पास आर्म्ड फोर्सेस रखने की जो परमिशन है वो हटा दी। तो ये जो लठायत रखते थे, अपने खुद के स्टाफ रखते थे सिक्योरिटी वाले, ऑफिशियली अब इनको नहीं रख सकते थे। ज़मींदार का काम केवल टैक्स कलेक्शन का था और ना ही ये अपना दरबार लगा सकते थे, जैसे कि लोकल मामलों को, डिस्प्यूट्स को सेटल करने के लिए ये अपने दरबार लगाया करते थे, वो भी इनके हाथ से परमिशन हटा दी और अब इनका अपना जुडिशरी सिस्टम एस्टैब्लिश हो चुका था अंग्रेज़ों का, तो उसमें जाएगा सब कुछ, कोर्ट अफेयर्स के अंडर में आएगा। अब ऑन पेपर ये सिस्टम इतना बढ़िया था, लेकिन ये फेल क्यों हो गया? फेल इसलिए हो गया क्योंकि ज़मींदार और टेनेंट के बीच का एग्जैक्टली क्या रिलेशन रहेगा ये इसमें डिफाइंड नहीं था। तो यहाँ पर ईआईसी ये सोचती थी कि ज़मींदार केवल उतना ही लेगा किसान से जितना ज़रूरी है, लेकिन ज़मींदार उतना नहीं लेते थे, ज़मींदार बहुत ज़्यादा लेते थे किसान से और ऊपर ईआईसी को उतना ही देते थे जितना उनकी डिमांड थी। अगर किसान अपना टैक्स नहीं भर पाते थे तो उनको ज़मींदार द्वारा ज़मीन से बेदखल कर दिया जाता था। इविक्शन बहुत कॉमन था कि अब आपसे, अब आप आज से यहाँ खेती नहीं करेंगे, ये हम किसी और को दे रहे हैं ज़मीन, वहाँ पर वो खेती करेगा, आप जाओ, टाटा बाय बाय, जो आपको करना है करो, किसी और जगह जाकर खेती करनी है, कहीं और जाकर आपको टेनेंसी लेनी है, वो आपकी मर्जी है। तो इस प्रकार से ज़मींदार द्वारा किसानों का हैरेसमेंट काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल या भारत के क्लाइमेट को उस वक्त तक इतने अच्छे से समझ नहीं पाई थी, तो चाहे अकाल हो, चाहे बाढ़ हो या कोई भी अन्य नेचुरल डिजास्टर, उसके लिए कोई प्रावधान नहीं किया गया था। हालांकि उन्होंने टेन ईयर का एवरेज ले लिया था, लेकिन मान लो कि उन दस में से चार साल लगातार अकाल पड़ जाए तो क्या करोगे, तो इसके लिए उन्होंने कोई प्रावधान नहीं रखा। और जो उस समय टैक्स रेट था वो बहुत हाई था, इंग्लैंड में भी इतना टैक्स रेट नहीं था, उससे ज़्यादा टैक्स रेट ये हुआ करता था। और कई ज़मींदार डिफॉल्ट कर जाते थे, लेकिन उनको अपनी ज़मींदारी प्यारी थी तो अंग्रेज़ों को तो टैक्स देना ही था, तो इसके लिए वो कई बार लोन लेते थे और लोन लेकर वो टैक्स का पैसा चुकाते थे। और ये सिस्टम ना केवल ज़मींदार फॉलो करते थे बल्कि कई रैयत भी करने लगे थे कि उनको अपनी ज़मीन पर खेती करने के लिए किसी और से पैसे लिए, उन्होंने मनी लेंडर्स की एक क्लास डेवलप हो जाती है, पैसे लिए ज़मींदार को दिए और ज़मींदार वो पैसे आगे अंग्रेज़ों को दे देगा। एक और समस्या थी एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म की। एब्सेंटी का मतलब है कि ज़मींदार अपने ज़मीन पर रहता ही नहीं था। तो मान लो किसी ज़मींदार को एरिया दे दिया कलकत्ता से कहीं सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर, तो वो वहाँ नहीं रहते थे, वो कलकत्ता में बड़ी बड़ी कोठियाँ बनाकर रहने लग गए, क्योंकि कलकत्ता क्या था, मतलब सिटी है, बढ़िया फास्ट लाइफ है, एकदम अच्छा मस्त माहौल है शहर में रहने का, तो ये यहाँ पर रहने लग गए, गाँव में नहीं रहते थे। इसके कारण क्या हुआ, अब ये गाँव में नहीं रह रहे तो कोई ना कोई तो व्यवस्था संभालेगा, तो बीच में इंटरमीडियरीज आने लग गए, यानी कि बीच में मिडल मैन आने लग गया। अब मान लो कोई एक आदमी है जिसको ज़मींदार ने कहा कि तू देख लेना मेरे गाँव का काम, इस गाँव का, लेकिन ये आदमी भी आकर कैलकाटा रहने लग गया, तो इसने किसी और को दे दिया, इसने किसी और को दे दिया। इस प्रकार से बीच में दस दस इंटरमीडियरीज आ गए थे। कई जगहों पर ऐसा था कि ज़मींदार और किसान के बीच में दस लेवल थे।
और अब आप समझ जाओ कि ये सब अपना बीच में कट तो रखेंगे कुछ ना कुछ, तो किसान से अल्टीमेटली कितना वसूला जाने लगा। अगर 100 किलोग्राम उपज थी तो उससे किसान से 80-80 किलोग्राम ये लोग वसूलने लग गए और सब बीच में 2 किलो 3 किलो 3% बीच में खाने लग गए और अल्टीमेटली आगे ईस्ट इंडिया कंपनी को इनका फिक्स्ड टैक्स रेवेन्यू पहुंचाना ज़रूरी था। तो ये इंटरमीडियरीज इतने सारे जो आ गए ना, इसके कारण बहुत बड़ी समस्या आई थी। ये सबसे बड़ा permanent settlement के फेल होने का रीज़न यही था कि लैंडलॉर्ड जो हैं, एक तो उन्होंने ज़मीन में इन्वेस्टमेंट नहीं किया कुछ भी, कहाँ से करते, इतने सारे इंटरमीडियरीज हैं, पैसा तो सब बीच में रेवेन्यू में खा रहे हैं, 10 लोग हैं बीच में कलेक्शन वाले, तो ज़मीन में डालने के लिए पैसा बचा ही नहीं और ना ही ज़मींदारों ने ज़मीन में कोई इन्वेस्टमेंट किया। लेकिन उसके बाद बंगाल के बाद अब एक तो ये दक्षिण वाला इलाका है और बॉम्बे वाला इलाका है, यहाँ पर भी कोई ना कोई ज़मीन का इनको सिस्टम लागू करना था। कुछ समय के लिए कुछ कुछ एरियाज में permanent settlement ट्राई किया गया फॉर सम ईयर्स, लेकिन permanent settlement में 10-15 सालों में ही इनको दिक्कत समझ में आने लग गई थी। तो इसीलिए मद्रास के गवर्नर thomas munro ने एक अलग सिस्टम सामने रखा, इसका नाम दिया गया ryotwari system. तो 1820 में यहाँ मद्रास के एरिया में जो लोकल यहाँ का गवर्नर था thomas munro, नाम इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि कौन लेकर आया था, उसमें याद रखना john shore और cornwallis, यहाँ पर कौन है, thomas munro. तो thomas munro ने कहा कि हम एक नया सिस्टम ट्राई करते हैं, ये बंगाल वालों को तो कुछ समझ में आता नहीं है। तो इन्होंने क्या करा कि रैयत से डायरेक्ट डील करो, रैयत मतलब किसान, तो ये बीच में जमींदार वाला फंडा हटाओ। इन्होंने देख लिया 25 साल इनको समझ में आ गया कि ये सिस्टम फेल है। तो सबसे पहले इसको बारह महल डिस्ट्रिक्ट में इंट्रोड्यूस किया गया। बारह महल सेलम के पास वाला एरिया है, बेसिकली धर्मपुरी डिस्ट्रिक्ट है जो आज का तमिलनाडु में, उस वाले एरिया में इसको सबसे पहले ट्राई किया गया। और ryotwari मद्रास में सक्सेसफुल लगा तो उसके बाद इन्होंने इसको बॉम्बे, असम और कुर्ग में भी लागू कर दिया। ये है बॉम्बे प्रोविंस, यहाँ पर स्थित है कुर्ग और यहाँ पर स्थित है असम। तो इन एरियाज में भी ये बाद में ryotwari system लागू किया जाता है। ryotwari का सबसे बेहतरीन फीचर यही था कि इसमें डायरेक्टली किसान और ईस्ट इंडिया कंपनी का संपर्क है। लेकिन इसको आप दूसरी नज़र से देखो तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने बीच में ज़मींदारों को हटा के खुद ज़मींदारी अपने हाथ में ले ली, कुछ उसी प्रकार का सिस्टम कर दिया। अब इसमें कल्टीवेटर को, किसान को ज़मीन का मालिक माना गया है, तो वो ज़मीन का मालिक है, अगर उसको दिक्कत आती है तो वो ज़मीन बेच सकता है, किसी और को वो टेनेंसी पर दे सकता है। ये सारे तरीके अवेलेबल थे। मान लो मैं एक छोटा किसान हूँ लेकिन मेरा एक्सीडेंट हो गया, मेरे से खेती नहीं हो सकती, तो मैं आगे किसी और को दे दूंगा, लेकिन मैं ईस्ट इंडिया कंपनी को अपनी तरफ से रेवेन्यू दे दिया करूंगा। लेकिन अब मैं खेती नहीं कर रहा हूँ, खेती किसी और के हाथ में दे दी है। तो अल्टीमेटली इस ryotwari system में भी इस तरह की समस्याएं आने लग गई कि यहाँ पर भी बीच में इंटरमीडियरीज आ गए। तो डायरेक्टली कोई ज़मींदार नहीं था, गवर्नमेंट और किसान डायरेक्ट संपर्क में रहते थे, लेकिन धीरे धीरे over a period of time ये प्रॉब्लम इसमें सबसे मेन आने लगी कि रैयत भी आगे से आगे अपने खेत किसी और को, टेनेंट को देने लगे। अगर रेवेन्यू टाइम पर दिया जाता था तो किसान को कंपनी नहीं निकालती थी, लेकिन अगर लैंड रेवेन्यू नहीं दिया है तो किसान को निकाला भी जा सकता है उस ज़मीन से, इविक्शन भी हो सकता है। तो बेसिकली permanent settlement टाइप ही है, बस इसमें ज़मींदार बीच में से हटा दिए गए। एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है permanent settlement से, वो ये कि यहाँ पर लैंड रेवेन्यू 10 साल नहीं बल्कि 20 टू 40 ईयर्स के लिए एट ए टाइम फिक्स कर दिया गया। इतना लंबा टाइम दे दिया। मद्रास में उनको कहा गया कि 20 साल सोचो ही मत, बस इतना रेवेन्यू है, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, इतना आपको लाना है। और रेवेन्यू रेट कितनी रखी गई, जो ड्राई लैंड्स है वहाँ पर 50%, यानी कि जहाँ पर सिंचाई के साधन नहीं है वहाँ 50%, और जहाँ सिंचाई के साधन अवेलेबल थे उस तरह के खेतों में 60%। ये टैक्स रेट था। अब वैसे आप देखोगे तो बहुत हाई लगेगा, लेकिन देखो अल्टीमेटली permanent settlement में at the end of the day किसान को 80% तक टैक्स देना पड़ता था, उसके पास कुछ नहीं बचता था। बंगाल में किसान के पास इतना सा बच जाए कि बस वो अपने परिवार का पेट भर ले, उतना ही अनाज उसके पास बचा करता था। तो उसके हिसाब से अगर आप देखो तो 50% काफ़ी कम है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या थी कि ये जो टैक्स रेट थी ना, ये एक्चुअल रेवेन्यू के बेसिस पर इन्होंने तय नहीं करी थी। उन्होंने आकर ज़मीन देखी, अब अंग्रेज अफसरों को लगा कि इस ज़मीन से इतनी उपज हो सकती है, potential nature of the soil उन्होंने देख लिया और उसके बेसिस पर ये टैक्स इन्होंने डिसाइड कर लिया। तो यहाँ पर वो 10 साल का जो एवरेज है वो नहीं लिया गया था permanent settlement की तरफ। लेकिन ryotwari system में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ओनरशिप राइट्स किसानों के हाथ में दे दी गई और ब्रिटिश सरकार डायरेक्टली किसानों से टैक्स कलेक्ट कर रही है। लेकिन ये सिस्टम भी फेल हो गया क्योंकि प्रैक्टिकली ये इम्पॉसिबल था कि सरकार, ब्रिटिश हुकूमत जाकर एक एक किसान से, लाखों किसानों से टैक्स कलेक्ट करे। तो अल्टीमेटली इसमें भी बीच में इंटरमीडियरीज आ गए और उन इंटरमीडियरीज के कारण ही ये सिस्टम धीरे धीरे खराब होता गया। तीसरा सिस्टम था महलवारी सिस्टम। महलवारी क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर महल को एक यूनिट बना दिया गया। महल का मतलब होता है अ ग्रुप ऑफ विलेजेस। तो जैसे मान लो 10 गांव मिलकर एक महल बनाते हैं या 20 गांव मिलकर एक महल बनाते हैं, तो इस महल को एक यूनिट मान लिया गया और इस यूनिट से टैक्स कलेक्शन का टारगेट ईस्ट इंडिया कंपनी ने रख लिया। तो इस महलवारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था 1822 में होल्ट मैकेंजी के द्वारा। नाम याद रख लेना, कभी-कभी पूछ लेते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं कि कौन ऑफिशियल था जिसके कारण महलवारी, permanent settlement या ryotwari system लागू किए गए। अब महलवारी की खासियत ये थी कि इसको नॉर्थ इंडिया में लागू किया गया था। तो ये वाला जो आज का हरियाणा और रोहिलखंड यानी कि अपर वेस्टर्न यूपी वाला एरिया है, यहाँ पर इसको इन्होंने लागू किया। बेसिकली गैंजेटिक प्लेन्स जिसको हम कहते हैं, इस एरिया में ये लागू किया गया क्योंकि यहाँ पर ट्रेडिशनली यही सिस्टम था कि गाँव में as a unit tax collection होता था, कई जगहों पर यह सिस्टम था। तो इनको उनको लगा कि ये जो ट्रेडिशनल सिस्टम है इसी में हम सिनर्जिस्टिक अपना सिस्टम लगा देते हैं तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट रहेगा। लेकिन ये सिनर्जिस्टिक इफेक्ट इतना सक्सेसफुल शायद नहीं हो पाया। तो महलवारी सिस्टम क्या था? ये एक प्रकार का मॉडिफाइड zamindari settlement है। बेसिकली सारे सिस्टम कहीं ना कहीं permanent settlement के ही मॉडिफिकेशन थे। अब इसमें मॉडिफिकेशन क्या है कि कोई एक जमींदार के हाथ में पूरी जमींदारी नहीं दे दी, बल्कि गांव जो है ना उनकी जमींदारी या उनका रेवेन्यू का राइट गांव के ही लोगों को दे दिया। तो मान लो कि कोई गांव है, उस गांव के अंदर एक पर्सन होगा, लंबरदार या नंबरदार उसको कह दिया, वो कम्युनिटी लीडर है बेसिकली। वो जैसे जाट समुदाय के लोग हैं उनको काफ़ी लंबरदार बनाया गया।
तो ये विलेज हेडमैन है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि हर जगह जाट समुदाय का व्यक्ति हो, लेकिन कई जगह थे। तो विलेज हेडमैन या लीडर ऑफ द कम्युनिटी है, उसको लंबरदार कह दिया, और ब्रिटिश जो है वो इस लंबरदार के साथ डील करेंगे। तो जैसे एक गांव में लंबरदार है, फिर वैसे दस गांव के लंबरदार जो हैं वो एक सेंट्रल व्यक्ति को अपना टैक्स देंगे। तो ये इस तरह का हब एंड स्पोक मॉडल एक तरह से इन्होंने बना दिया कि इस गांव का लंबरदार टैक्स कलेक्ट करेगा उस गांव के लोगों से और लाकर यहाँ पर जमा करा देगा। इस तरह से दस गांव के लोग जमा कराएंगे यहाँ पर, और इससे संपर्क कौन करेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी, और इनसे ये टैक्स वसूल लिया करेगी। तो ये एक पूरा महल हो गया, ठीक है, इसीलिए इसको महलवारी कहा जाता है। तो कल्टीवेशन इंडिविजुअल है, लेकिन रेवेन्यू कलेक्टिवली दिया जा रहा है। तो खेती अपने व्यक्तिगत स्तर पर किसान कर रहा है, लेकिन टैक्स एक साथ मिलकर समाज जमा करा रहा है। और ये कॉन्सेप्ट इसीलिए अपनाया गया था क्योंकि इस एरिया में जनरली जमीन का जो मालिकाना हक है वो गांव का ही होता था। पहले भी मुगल टाइम पे भी ये होता था कि पूरे गांव का मालिकाना हक है, किसी एक व्यक्ति की ओनरशिप ऑफ लैंड नहीं होती थी। अब यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी की डिमांड देखो आप, 95% टैक्स डिमांड थी, बहुत ज़्यादा है, 95%, 100 किलो उगा रहे हो तो 95 किलो इनको दे दो। लेकिन उसको बाद में इन्होंने कुछ समय में 60% पे लोअर कर दिया था, 60%, यानी कि it was brought down to the level of ryotwari system. 1822 में ये सिस्टम चालू हुआ था, लेकिन 1833 में इसमें कुछ बदलाव किए गए। तो रेगुलेशन 7 में बदलाव लाए william bentick, और इसका नाम रेगुलेशन 7 था, आई थिंक ये मैंने बोला या नहीं, हाँ, रेगुलेशन 7 ऑफिशियल ऑर्डर था जिसके तहत ये Mahawari system इंट्रोड्यूस किया गया था। तो Mahawari system में थोड़े बदलाव लाए गए, एरियाज एक्सटेंड किए गए, और अल्टीमेटली ये पंजाब, अवध, आगरा, उड़ीसा और मध्य प्रदेश के एरियाज में लागू किया गया। आप उत्तर भारत याद रख लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। आई होप आपको ये तीनों लैंड मैनेजमेंट सिस्टम या रेवेन्यू सिस्टम याद रहेंगे। अब कंपनी का जो ओवरऑल लैंड मैनेजमेंट सिस्टम है ये ट्रेडिशनल भारतीय राजाओं के सिस्टम से थोड़ा अलग था, क्योंकि एक प्रॉब्लम ये थी कि इनको समझ में नहीं आया था। जब ये भारत आए तो इनको कई सिस्टम तो समझ में ही नहीं आए, जगह जगह अलग सिस्टम था, कहीं पर किसी तरह से टैक्स वसूला जाता था, कहीं पर कोई और वसूल रहा है, उत्तर भारत में अलग, दक्षिण भारत में अलग। तो इनको लगा कि हम ये काम खुद तो कर नहीं पाएंगे, तो थोड़ा बहुत हम या तो यूरोप को कॉपी कर लेते हैं या फिर हम देख लेते हैं कि ज़मींदार्स को दे देते हैं। तो इन्होंने ज़मीन को एक सेलेबल कमोडिटी बना दिया। पहले ज़मीन बिकती नहीं थी, ज़मीन के सौदे नहीं होते थे पहले, जैसे आजकल होते हैं करोड़ों रुपए की ज़मीन बिक जाती है, ये काम पहले नहीं होता था। लेकिन ब्रिटिश लैंड मैनेजमेंट पॉलिसीज़ के तहत लैंड एक सेलेबल कमोडिटी बन गई, उसको बेचा जा सकता था। अगर आप टैक्स नहीं दे पा रहे तो आप ज़मीन बेच दो। और ईस्ट इंडिया कंपनी का रेवेन्यू सिस्टम बहुत ही एक्सेसिव था, इन्होंने बहुत ज़्यादा पैसे की डिमांड करी, 95% तक टैक्स ये मांगते थे और टैक्स कलेक्शन में बहुत रिजिडिटी थी, बिल्कुल भी ढील नहीं दी जाती थी। मान लो अकाल आ गया, बाढ़ आ गई, तो भी कोई भी ढील नहीं दी जाएगी, आपको टैक्स देना है मतलब देना है। उसके अलावा ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिसर्स करप्शन तो करते ही थे, चाहे कितना भी कम करने की कोशिश करो, लेकिन करप्शन काफ़ी बड़े स्तर पर था। ना केवल कंपनी बल्कि जमींदार और उनके इंटरमीडियरीज के लेवल पर भी काफ़ी करप्शन था। तो कुल मिलाकर इनके लैंड मैनेजमेंट सिस्टम्स के कारण इतनी दिक्कतें आई कि आज भी भारत की इकोनॉमी सफ़र कर रही है। क्योंकि देखो ज़्यादातर जगह मेन प्रॉब्लम ये आती थी, मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ।
टैक्स देने का पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो पैसा किसी और से लोगे, किससे लोगे? जो पैसे का काम करता है, सूद का काम करता है, इंटरेस्ट पर पैसा देता है, मनी लेंडर, जिनको आप पुरानी हिंदी फिल्मों में लाला के रूप में देखोगे। मदर इंडिया में काफ़ी उस कैरेक्टर को कैरिकेचरिश रूप में पेश किया गया था, बट मोर और लेस वो यही काम करता था कि अगर आप टैक्स नहीं दे सकते तो पैसा दे दो किसी से उधार लेकर, और ये सोचो कि अगले साल अच्छी खेती होगी तो मैं लाला को पैसे चुका दूंगा। लेकिन वो मनी लेंडर को पैसे कभी वो चुका नहीं पाता था किसान, और अल्टीमेटली वो अपनी ज़मीन से भी हाथ धो बैठता था। और फिर क्या करना पड़ेगा उसको, कहीं और जाकर या तो मजदूरी करेगा या फिर वो किसी और की ज़मीन पर खेती करेगा, मजदूरी वाला काम करेगा बेसिकली। उसके पास अब ज़मीन का मालिकाना हक नहीं रहेगा। तो अल्टीमेटली ज़मीन किसानों से, छोटे किसानों के हाथ से निकलकर किसी एक बड़े ज़मींदार या किसी एक व्यक्ति के हाथ में कॉन्सेंट्रेट होना शुरू कर, कर गई। और जब समय, जिस समय भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय ऑलमोस्ट 70 टू 75% जो ज़मीनें हैं जिनमें खेती होती थी वो छोटे किसानों के पास नहीं थी, है ना, बड़े किसानों के पास या ज़मींदारों के पास थी। और इसी को रेमेडी करने के लिए भारत सरकार को बहुत सारे कानून लाने पड़े, है ना। ज़मींदारी जो है, ज़मींदारी उन्मूलन के लिए भारत सरकार ने काफ़ी कुछ किया, राज्यों ने भी बहुत कुछ किया, और आज भी 21वीं सदी में भी हम अंग्रेज़ों की उन नीतियों का नुकसान उठा रहे हैं क्योंकि उसने भारत के एग्रीकल्चर को परमानेंटली बदल दिया, गरीबी में धकेल दिया उसने बहुत बड़ी आबादी को। किसान खेती पर पैसा नहीं लगाता था, ज़मींदार खेती पर पैसा नहीं लगाते थे, तो किस, जो खेत हैं उनकी यील्ड खराब हो गई और मनी लेंडर की प्रॉब्लम काफ़ी बढ़ गई। तो ये था पूरा कंपनी का लैंड रिफॉर्म सिस्टम। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। याद रखिए टेलीग्राम चैनल से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Subscribe to Pathfinder channel, history की प्लेलिस्ट को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये चैनल के बारे में बताइए। Thank you very much, have a great day.